Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे chapter 1 our environment. Okay, तो आइए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं और समझेंगे क्या कुछ कहा गया इस चैप्टर के बारे में। तो कहता है we see a variety of plants and animals around us. Okay, हम अपने चारों तरफ ना बहुत सारे प्लांट्स और एनिमल्स को देखते हैं। They may be similar और different depending upon the geographical and climatical condition. Okay, ये जो एनिमल्स और प्लांट्स को हम लोग देखते हैं अपने चारों तरफ, वो सिमिलर भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि वो किस क्लाइमेटिक कंडीशन में रहता है। Okay, living objects do not live in isolation, they interact with one another and also with the non living surrounding in which they live. Okay, ये क्या कहता है कि जितने भी लिविंग ऑब्जेक्ट है ना, वो आइसोलेशन में नहीं रहते हैं, मतलब अकेले नहीं रहते हैं। Okay, they interact with one another, वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं और वो लिविंग भी हो सकता है, नॉन लिविंग हो सकता है। उसके आसपास बहुत सारे नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं सराउंडिंग्स में, उसके साथ वो इंटरेक्ट होते हैं, यानी उसके साथ उसका कुछ ना कुछ रिलेशन होता है। Okay, as a result both plants and animals get adapted to their surroundings. और इसलिए जितने भी प्लांट्स हैं और जितने भी एनिमल्स हैं वो अपने सराउंडिंग के अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल लेता है। ओके, उसको जिस तरह का सराउंडिंग मिलता है उस तरह के सराउंडिंग में वो अपने आप को क्या करता है ना, ढाल लेता है। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है we find that there are two types of objects in our surroundings, है ना। कितने तरह के ऑब्जेक्ट है? टू टाइप्स के ऑब्जेक्ट्स हैं। उसमें से पहला कौन है? Animals and plants and animals including human beings form the living component. ये देखिए, पहला क्या हो गया? Living component. और लिविंग कंपोनेंट में कौन कौन आएंगे? तो plants, animals and human beings, ये हमारे क्या आएंगे? Living component. ओके, और इसको हम लोग क्या कहते हैं? They are called biotic components. तो जो लिविंग है, लिविंग थिंग्स हैं, उसको हम किस कैटेगरी में रखेंगे? बायोटिक कंपोनेंट में रखेंगे। ओके, हम लोग ये लर्न कर लिए। बायोटिक कंपोनेंट मीन्स जो हमारे आसपास लिविंग थिंग है उसको हम कहते हैं बायोटिक कंपोनेंट। अभी दूसरा बात करते हैं, air, water, soil, light, temperature etcetera are non living. ये सब क्या है ना, नॉन लिविंग है, और इसको हम लोग क्या कहते हैं? एबायोटिक कंपोनेंट्स कहते हैं। तो हम लोगों ने अभी यहाँ पे दो टर्म को देख लिया, पहला तो बायोटिक और दूसरा एबायोटिक। ओके, एबायोटिक मतलब वैसे कंपोनेंट या वैसे थिंग्स जो लिविंग नहीं है बल्कि नॉन लिविंग है, जिसमें जान नहीं है। ओके, बट बायोटिक कंपोनेंट किसको कहेंगे? जो लिविंग है। ये हम लोगों को क्लियर हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है Both biotic that is living and abiotic non living components taken together constitute our environment. Okay, जब दोनों को हम आ, मिला के बात करेंगे, जैसे बायोटिक कंपोनेंट और एबायोटिक कंपोनेंट, दोनों को हम एक साथ देखेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा ना, ये हमारा Environment को कॉन्स्टिट्यूट करेगा। यानी हमारा जो Environment बना हुआ है या फिर हम अपना Environment की बात करते हैं तो इसमें दोनों तरह के कंपोनेंट हमको देखने को मिलेंगे, नॉन लिविंग और साथ ही साथ लिविंग। ओके, दोनों तरह के ऑब्जेक्ट हम देखते हैं। तो अभी यहाँ पर हमारे पास टॉपिक स्टार्ट हो गया है biotic environment. Okay, living things के बारे में हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे कहता है living organism that is all plants and animals including humans form the biotic environment. Okay, biotic environment में कौन-कौन शामिल हैं? तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, लिविंग ऑर्गेनिज्म में कौन-कौन आएंगे? प्लांट्स, एनिमल्स और साथ ही साथ ह्यूमन बींग्स भी आ जाएंगे। They, let us try to understand its different component one by one. आइए हम बात करेंगे जो हमारा बायोटिक कंपोनेंट है उसमें से कौन-कौन से हैं उसके बारे में। तो पहला तो हमने यहाँ पे क्या देख लिया, प्लांट एक नंबर पे, ओके, जिसको हम प्रोड्यूसर भी कहेंगे। दूसरा हमारे पास क्या होगा, एनिमल्स, जिसको हम कंज्यूमर्स भी कहेंगे, इसके बारे में देखेंगे। और हमारे पास तीसरा आएगा माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिसको हम कहेंगे डिकम्पोजर्स। ओके, तो अभी तीनों के बारे में हम स्टडी कर लेते हैं और यहाँ पे एक्टिविटी भी आ जाएगा अपना। तो चलिए हम फर्स्ट स्टार्ट कर लेते हैं जो कि है प्लांट्स। ओके, प्लांट्स के बारे में हम जानेंगे। तो प्लांट्स को ना हम लोग प्रोड्यूसर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रोड्यूसर। प्रोड्यूसर हम इसलिए कहते हैं क्योंकि वो अपना फूड आइटम ना खुद से तैयार कर लेता है। ओके, तो आइए हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। We all know that plants like other organism need food. Plants को भी फूड आइटम चाहिए जिस तरह से दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म को चाहिए होता है। All green plants have the colouring matter called chlorophyll. देखिए जितने भी प्लांट्स होते हैं ना उसमें उसका लीव्स कलर होता है ग्रीन कलर का, और ग्रीन कलर का क्यों होता है तो ये क्लोरोफिल उसके लीव्स में पाया जाता है, इस वजह से उसका कलर कैसा होता है, ग्रीन कलर का होता है। The chlorophyll which is present in the leaves absorbs energy from the sun. Okay, तो ये जो क्लोरोफिल है ये क्या करता है, सन से एनर्जी को ऑब्जर्व करता है। Okay, this energy is use to prepare food. और ये जो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है ना प्लांट्स के लीव्स, वो कहाँ पे यूज किया जाता है, तो फूड को प्रिपेयर करने में। For this plants also use carbon dioxide from the atmosphere and water and minerals from the soil. देखिए फूड प्रिपेयर करने के लिए, यानी जो प्लांट्स फूड प्रिपेयर करेंगे उसके लिए तो उसको एनर्जी चाहिए सन से, साथ ही साथ उसको और क्या चाहिए, उसको चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड, ओके, जो कि एटमॉस्फेयर से लेंगे, और वाटर एंड मिनरल्स चाहिए जो कि वो सॉइल से लेंगे। ठीक है, This process of preparing food by the plants is called photosynthesis. तो देखिए हम लोगों को यहाँ पे फोटोसिंथेसिस का डेफिनेशन मिल जाता है, है ना। Process of preparing food by plants, by the plants is called photosynthesis. और फोटोसिंथेसिस के लिए क्या-क्या रॉ मटेरियल्स चाहिए, तो आपने यहाँ पे देख लिया है। एनर्जी चाहिए सन से, ओके, साथ ही साथ उसको वाटर एंड मिनरल्स भी चाहिए और कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए होता है। यहाँ पे अपना इक्वेशन दिखाया गया, the following equation represents this process. Okay, तो पहला क्या दिया गया है, कार्बन डाइऑक्साइड जो कि एटमॉस्फेयर से मिल जाएगा। दूसरा क्या है, वाटर जो कि, आ, आ, प्लांट को मिल जाएगा सॉइल से। और इसके बाद सनलाइट तो सन से मिलेगा, और क्लोरोफिल उसके पास अपने, अपने लीव्स में प्रेजेंट है। ओके, और वो क्या बनाएगा, ग्लूकोज, यही उसका क्या है ना, फूड है, ठीक है, यही उसका फूड है। और साथ ही साथ वो ऑक्सीजन रिलीज करेगा, ऑक्सीजन का जो कि हम लोग यूज कर लेते हैं, एनिमल्स यूज करते हैं, है ना। तो ये इक्वेशन आप लर्न करेंगे, ये इक्वेशन आपको याद करना चाहिए। नेक्स्ट हमारे पास है the green plants which prepare their own food glucose are called producer. Okay, और ऑटोट्रॉफ्स, ऑटो मीन्स क्या हो रहा है ना, सेल्फ, अपने आप में, और ट्रॉफ्स मतलब होता है फूड। ओके, तो वैसे एनिमल्स जो अपना फूड खुद से प्रिपेयर कर ले उसको हम लोग कहते हैं ऑटोट्रॉफ्स, ऑटोट्रॉफ्स। तो यहाँ पे इसको हम प्रोड्यूसर भी कहेंगे। ओके, तो ग्रीन प्लांट्स को हमने क्या क्या नाम से जान लिया, प्रोड्यूसर और साथ ही साथ ऑटोट्रॉफ्स के नाम से हमने जान लिया। यहाँ पे एक डायग्राम, अ, पिक्चर दिखाया गया हम लोगों को, और यहाँ हम देख सकते हैं, अ, यहाँ पे नीचे लिखा है plants prepare their own food using sunlight. Sunlight का इस्तेमाल करके प्लांट्स ना अपना फूड खुद से प्रिपेयर कर लेते हैं, ये हम लोग को यहाँ पे बताया गया है। चलिए, तो ये तो था अपना पहला जो कि था प्लांट्स के बारे में। अब दूसरा हमारे पास है एनिमल्स, जिसको हम क्या कहते हैं ना, कंज्यूमर्स भी कहते हैं। ओके, कंज्यूमर्स मतलब जो कंज्यूम करता हो, है ना, जो खर्च करता हो। ओके, तो animals can not prepare their own food. Animals जितने भी हैं वो अपना फूड खुद से प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं। Okay, they have to depend on plants for their food. और ये जो एनिमल्स हैं वो अपने फूड आइटम के लिए ना दूसरे के ऊपर निर्भर करते हैं। अपने से फूड प्रिपेयर नहीं करेंगे तो उसको फूड तो चाहिए, इसलिए वो दूसरे के ऊपर डिपेंड करते हैं। दे आर कॉल्ड कंज्यूमर्स और हेट्रोट्रॉफ्स, इसलिए उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, हेट्रोट्रॉफ्स या तो फिर कंज्यूमर्स। हेट्रो मीन्स होता है अदर एंड ट्रॉफ्स मतलब हो रहा है ना फूड। ओके, जो फूड अपने से नहीं तैयार कर सकता है, फूड आइटम के लिए दूसरे के ऊपर डिपेंड रहता है, उसी को तो हम लोग हेट्रोट्रॉफ्स कहते हैं। और इसको दूसरे वर्ड में हम लोग कंज्यूमर्स भी कह रहे हैं, किसको, एनिमल्स को। ओके, यहाँ पे पिक्चर में हम लोग देख सकते हैं, आ, दिखाया गया है काव को। A cow feeds on grass. Cow जो है क्या खाती है, घास, गाय घास खा रही है, ओके। तो इसका मतलब ये हुआ कि अपना फूड ये खुद से तो प्रिपेयर नहीं करती है, है ना, अपने फूड आइटम के लिए ग्रासेस पर डिपेंड करते हैं। अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं ना, ह्यूमन बीइंग को दिखाया गया एक बॉय, है ना, a boy is eating plant products that is fruits. तो ये भी ह्यूमन बीइंग की बात किया गया है, ह्यूमन बीइंग अपने फूड आइटम के लिए दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रूट्स ये बच्चा खा रहा है। ओके, तो फ्रूट्स तो प्लांट से आता है ना, फ्रूट्स तो वो खुद से प्रिपेयर नहीं किया है, अपने घर में तो तैयार नहीं किया है, उसको तो प्लांट से मिल रहा होता है, इसलिए इसको यहाँ पे क्या कहा जाएगा, यहाँ पे ये कहा जाएगा हेट्रोट्रॉप्स। ओके, हम लोगों ने ये भी देख लिया। चलिए आगे हम और बात कर लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पर हमारे पास है all animals feed on green plants. जितने भी एनिमल्स हैं वो ग्रीन प्लांट्स पे निर्भर करते हैं। फीड ऑन कहने का मतलब हो रहा है ना ग्रीन प्लांट पे निर्भर करना, आइदर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, या तो वो डायरेक्टली प्लांट के ऊपर निर्भर करते हैं या तो फिर इनडायरेक्टली निर्भर करते हैं। अच्छा, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मतलब क्या हुआ? डायरेक्टली कहने का मतलब हुआ डायरेक्ट प्लांट को अपना फूड बना लेना, और इनडायरेक्टली कहने का मतलब हुआ प्लांट का जो प्रोडक्ट है, ओके, उसका दूसरे वे में इस्तेमाल करना। तो इनडायरेक्टली को यहाँ हम समझ लेते हैं। ओके, इनडायरेक्टली मीन्स क्या हो रहा है जरा आप समझिएगा। ओके, तो आप देख रहे हैं यहाँ पिक्चर पे क्या दिखाया गया आपको, टाइगर दिखाया गया। ओके, टाइगर आ, किसके ऊपर डिपेंड करता है अपना फूड आइटम के लिए बता दीजिए। तो टाइगर निश्चित तौर पे हम लोग जानते हैं और डियर को अपना फूड आइटम बनाता है। ओके, तो अभी आप बताइए डियर अपना फूड कहाँ से प्राप्त करता है? डियर अपना फूड तो ग्रास से प्राप्त करता है, ग्रासेस को खाता है। ओके, यानी कि ये हर्बीवर है, ये ग्रीन प्लांट्स को डायरेक्ट खा लेता है। तो ये जो टाइगर है, ये टाइगर तो अपना फूड आइटम के लिए किसके ऊपर डिपेंड कर गया? ये डियर पे डिपेंड कर गया। अगर डियर नहीं होता तो ये टाइगर भी नहीं होगा, ये आप समझ सकते हैं। तो आप समझिए कि ये डियर किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है? ग्रास के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अगर ग्रास नहीं होता, आई I mean mean, अगर ग्रीन प्लांट्स नहीं होते तो ये डियर नहीं होता, तो अगर डियर नहीं होता तो अपना ये टाइगर भी नहीं होता। ओके, तो इस तरह से यहाँ पे क्या बताया गया ना कि जितने भी एनिमल्स हैं अगर वो प्लांट्स को अपना फूड आइटम नहीं बनाता है, नहीं बनाता है, लेकिन वो वैसे चीज़ों को अपना फूड आइटम बनाएगा जो प्लांट के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो यहाँ पे जो टाइगर हुआ ना, ये जो टाइगर है ये डायरेक्टली प्लांट के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ये कैसे डिपेंड करता है? इनडायरेक्टली। ओके, तो यहाँ पे जो टाइगर हुआ वो कैसा हुआ? इनडायरेक्टली डिपेंड हो गया किस पे? प्लांट्स के ऊपर। आप याद रखेंगे टाइगर इनडायरेक्टली डिपेंड करता है किस पे? प्लांट के ऊपर। लेकिन आप डियर की बात करेंगे, ये जो अपना डियर है ये डायरेक्टली किसके ऊपर डिपेंड करता है? प्लांट के ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर? ये हमने समझ लिया कि जो भी एनिमल्स हैं वो एनिमल्स या तो डायरेक्टली प्लांट के ऊपर डिपेंड करेंगे या तो फिर इनडायरेक्टली प्लांट के ऊपर डिपेंड करेंगे। आइए हम इसको और थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ लेते हैं।
तो यहाँ पे क्या कहा गया देखिएगा, कहता है animals like cattle and goat directly eat plants. ये सब ना प्लांट्स को डायरेक्टली अपना फूड आइटम बना लेते हैं, like grass and fodder. They are called primary consumers और हार्बीवर्स। और इसको हम लोग क्या कहेंगे ना, प्राइमरी कंज्यूमर्स कहेंगे। ये डायरेक्टली प्लांट को अपना फूड आइटम के रूप में लेते हैं, इसलिए इसको दूसरे नाम से हम कहेंगे हार्बीवर्स। ठीक है, अभी आप दूसरा बात कर लीजिए, animals like tiger, lion feed on these herbivores. ये जो हार्बीवर्स है जैसे गोट हो गए या फिर केटल्स हो गए, इसके ऊपर डिपेंड करते हैं कौन, ये टाइगर और ये लायन। इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहेंगे कार्नि, कार्निवर कहेंगे। ओके, तो आइए यहाँ पे हम पढ़ लेते हैं। In other words they hunt and eat cattle, goat etcetera. Such consumers which feed on plants indirectly are called secondary consumers और कार्निवर्स। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ सकता है कि सेकेंडरी कंज्यूमर्स हम लोग किसको कहेंगे। सेकेंडरी कंज्यूमर्स हम लोग कहते हैं कार्निवर्स एनिमल्स को, जैसे टाइगर, ओके, या तो फिर लायन। ये डायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं, ये वैसे एनिमल्स को अपना फूड आइटम के रूप में लेते हैं जो प्लांट के ऊपर डिपेंड करते हैं, यानी प्लांट को डायरेक्टली खाते हैं, जैसे डियर हो गए या तो फिर कैटल हो गए या फिर गोट हो गए, इसको अपना ये फूड आइटम के रूप में ले रहा होता है। तो अभी हमने यहाँ पे क्या समझ लिया, हमने यहाँ पे समझ लिया हर्बीवर्स किसको कहेंगे, यानी कि प्राइमरी कंज्यूमर्स जो डायरेक्ट प्लांट को अपना फूड आइटम के रूप में लेता है, और दूसरा सेकेंडरी कंज्यूमर्स यानी कि कार्निवर्स जो डायरेक्ट अपना फूड आइटम के रूप में प्लांट्स को नहीं लेता है बल्कि दूसरे एनिमल्स को खा लेता है। ओके, आइए आगे और थोड़ा देखते हैं। There are some animals which feed on both producers as well as primary consumers. They are called omnivores. Okay, कुछ ऐसे भी एनिमल्स हैं जो दोनों के ऊपर डिपेंड करते हैं, यानी दोनों ही आ, को अपना फूड आइटम के रूप में ले सकता है, उसको हम ओमनीवर्स कहते हैं। Animals like bear, pig etcetera are omnivores. We human being are also omnivores. देख लीजिए, हम लोग जो ह्यूमन बीइंग हैं, हम लोग भी क्या हैं, ओमनीवर्स हैं। ओके, हम लोग भी ना आ, दोनों तरह के चीज़ों को अपना फूड आइटम के रूप में ले सकते हैं। जैसे गोट, गोट से हम लोग को क्या मिलता है ना, मीट मिलता है, तो उसको भी अपना फूड आइटम के रूप में लेते हैं। और अगर प्लांट्स की बात करें तो फ्रूट्स है ना, फ्रूट्स को हम लोग डायरेक्ट प्लांट से तोड़ के खा लेते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग दोनों तरह के एनिमल्स की तरह बिहेव करते हैं, इसलिए हम लोगों को क्या हो गया, ओमनीवर्स होगी। तो यहाँ पे ओमनीवर्स में कौन कौन आ गया, ये देखिए बियर हो गया हमारा ओमनीवर्स। तो बड़े ही आसानी से हमने यहाँ पे इस पेज को समझ लिया है। आइए हमारे पास थर्ड आता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जिसको हम लोग कहेंगे डिकम्पोजर्स। ओके, तो आइए इसके बारे में देखेंगे। In addition to producer and consumers there are some organism which derive their food from dead and decaying plants and animals. देखिए यहाँ पे जो हमारे हैं प्रोड्यूसर्स मतलब प्लांट्स एंड कंज्यूमर्स मतलब एनिमल्स, ओके, ये दोनों हो गए। इसके अलावे भी कुछ कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो अपने फूड आइटम को डेड एंड डिकेइंग प्लांट से प्राप्त करते हैं। डेड एंड डिकेइंग प्लांट्स कहने का मतलब सड़े हुए या फिर जो डेड हो गया, मर चुका है एनिमल्स और प्लांट्स, उससे अपने फूड आइटम को प्राप्त करते हैं। तो इस तरह के जो ऑर्गेनिज्म होंगे उसको हम लोग क्या कहेंगे, डिकम्पोजर्स के नाम से जानेंगे। Decomposers break down the dead and decaying plants and animals into minerals. ये क्या करते हैं, जो डिकम्पोजर्स हैं वो तोड़ देते हैं। ब्रेक डाउन करने का मतलब हुआ तोड़ देना, टुकड़ों टुकड़ों में बांट देना, यानी कि सिंपलर फॉर्म में लेके जाना। यहाँ पे इसका मीनिंग हो रहा है सिंपलर फॉर्म में लेके जाना। Decaying plants and animals into minerals, उसको मिनरल्स में वो कन्वर्ट कर देते हैं। These minerals get mixed up with the soil and are then again used by the plants. Okay, this process is called recycling of minerals. तो यहाँ पर हम अच्छे से समझ लें क्या कहा गया है। कहता है कि जो डिकम्पोजर्स है ना वो डिकम्पोज कर देते हैं किसको, dead and decaying plants and animals को। अब उसको वो मिनरल्स में कन्वर्ट कर देते हैं और ये मिनरल्स किससे मिक्स हो जाते हैं, तो सॉइल से मिक्स हो जाते हैं। अब फिर ये सॉइल में मिक्स हो गए मिनरल्स, उसको फिर से यूज कर लिया जाता है किसके द्वारा, प्लांट्स के द्वारा। This process is called recycling of minerals. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया, आप इसको ज़रूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्योंकि डिकम्पोजर्स अगर नहीं होंगे ना तो हमारा जो Environment है उसमें संतुलन बिल्कुल बिगड़ जाएगा, बैलेंस बना हुआ नहीं रहेगा। जो भी एनिमल्स और प्लांट्स डेड करते हैं वो उसका डिकम्पोज होता है किसके हेल्प से, तो ओनली डिकम्पोजर्स के हेल्प से, और वो उसको मिट्टी में मिला देते हैं और उससे जो न्यूट्रिएंट्स मिलता है फिर से वो प्लांट्स के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। तो आप इसको ज़रूर से रिमेंबर करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है fungi and bacteria are the organism that help in decomposition. तो यहाँ पे कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म है, तो हमारा हो गया फंगी एंड बैक्टीरिया। ये क्या करता है, डिकम्पोजिशन में हेल्प करता है। There are, these are so small that they can not be seen with the naked eye. ये इतने छोटे होते हैं कि हम अपने आँखों से नहीं देख सकते हैं जब तक कि हम माइक्रोस्कोप का उपयोग न कर लें। माइक्रोस्कोप अगर हम लगाते हैं, माइक्रोस्कोप का उपयोग करते हैं तो हम देख सकते हैं ये सब ऑर्गेनिज्म को। They are called micro organism, और इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। माइक्रो मीन्स बहुत छोटा, organism means living organism. Okay, ये हमने जान लिया। आइए आगे बात करेंगे।
Animals and birds like jackals, crows, vultures and kites consume dead bodies of animals. जो एनिमल्स के बॉडी डेड होते हैं ना, डेड बॉडी जो है ना, उसको ये कंज्यूम कर लेता है। कौन? ये सब एनिमल्स। ओके, ये सब एनिमल्स कंज्यूम करते हैं dead bodies of animals. This, this process help in keeping the environment clean. और ये जो प्रोसेस है इसके वजह से ना अपना Environment क्या होता है, क्लीन रहता है। They are called scavengers. और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्केवेंजर्स कहते हैं। तो आप ये भी ध्यान रखेंगे कि स्केवेंजर्स क्या है। स्केवेंजर्स वैसे एनिमल्स हैं जो डेड बॉडीज को अपना फूड आइटम के रूप में लेते हैं। और इसमें एग्जाम्पल्स कौन कौन आएंगे, तो जैकॉल्स, क्रॉस, वल्चर्स, काइट, ये सब एग्जाम्पल्स आएंगे। आइए do you know की बात करते हैं। कहता है if dead organism are not decomposed their number will go on increasing and there will be no space left for the living organism. कहता है कि अगर जो एनिमल्स डेड करते हैं ना, अगर उसका डिकम्पोजिशन नहीं होगा तो उसकी संख्या इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी कि जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसको रहने के लिए जगह ही नहीं बचेगा। तो अभी मैंने क्या बताया कि ये जो डिकम्पोजर्स, डिकम्पोजर्स है ना, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं अपना Environment में। ओके, अभी यहाँ हमने देख भी लिया do you know में, तो आप इसको ज़रूर से लर्न करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट हो रहा है। Some bacteria present in air, water and soil can cause various disease. Okay, जो बैक्टीरियाज प्रेजेंट होंगे ना वो एटमॉस्फेयर में, वाटर में, एयर में, वो क्या करेंगे, वेरियस डिजीज को आ, काउ, आ, कारण बनेंगे। आइए यहाँ पे अपना एक्टिविटी 1 है, इसको हम जल्दी से कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या कहा गया है ना, a zoo feeder wants to segregate the animals listed below into 3 groups on the basis of their type of food they eat. वो किस तरह का फूड आइटम लेते हैं उसके बेसिस पे उसको क्लासीफाई करना है। तो आइए यहाँ पे एनिमल्स के नेम दिए हुए हैं और यहाँ पे 3 कॉलम्स भी दिया हुआ है। ओके, ओमनिवर्स पहला है हर्बीवर्स, दूसरा है कार्निवोर्स, तीसरा है ओमनिवर्स। तो अभी हमने देख लिया हर्बीवर्स मतलब जो प्लांट्स को केवल खाएंगे, इसमें deer, giraffe, elephant, rhinoceros and क्या आ गया अपना कंगारू। वहीं दूसरी ओर हम बात करते हैं कार्निवर्स की, तो इसमें lion, crocodile, leopard, tiger and fox ये सब आएंगे। ओके, ओमनिवर्स की बात करेंगे तो हिप्पोपोटामस हो गया, बियर हो गया, चिंपैंजी हो गया, पांडा हो गया, ये सब एग्जाम्पल्स यहाँ पे आ रहे हैं। तो आप इसको बड़े आसानी से कर सकते हैं। आइए, there are certain animals that can not be decomposed materials, sorry, there are certain materials that can not be decomposed in nature. कुछ कुछ ऐसे मटेरियल हैं हमारे आसपास, ओके, जिसका डिकम्पोजिशन होना पॉसिबल नहीं है। Now let us perform the following activity. आइए यहाँ पे एक्टिविटी करते हैं, इससे हमको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से मटेरियल हैं जो डिकम्पोज्ड नहीं होते हैं। तो कहता है take some pieces of newspaper, a piece of cloth and a used plastic bag. Okay, bury these in the soil. इन सभी को आप मिट्टी में क्या करिए, मिट्टी के अंदर रख दीजिए। After one month dig, dig up the soil and check for the three things. एक महीने के बाद उसको चेक कीजिए, उसका क्या हाल हुआ होगा। Okay, what do you observe, आप क्या ऑब्जर्व करते हो? The plastic bag shows no change and is in the same condition as when it was buried. Plastic bag जो है ना, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ है, जिस तरह से उसको हमने, अ, अ, मिट्टी के अंदर रखा हुआ था वो अभी वैसा ही बना हुआ है। ये हम लोग देखेंगे। Paper and cloth have change and are practi-, uh, partially decomposed. ये जो पेपर होगा और क्लॉथ होगा वो चेंज हो चुका होगा और वो पार्शियली, मतलब पार्शियली कहने का मतलब आधा अधूरा वो डिकम्पोज कर चुका होगा। अब आगे हमारे पास है why has this difference in this materials occur. Okay, ये डिफरेंस हमको यहाँ पे क्यों देखने को मिला? This is due to the difference in the action of the decomposers, decomposers on them. ये डिफरेंस इसलिए देखने को मिला क्योंकि जो डिकम्पोजर्स है ना उस पर अपना एक्शन किए, एक्शन किए मतलब उस पर अपना काम किए। ओके, now आइए यहाँ पे पैराग्राफ पढ़ते हैं। We observe that paper and cloth are biodegradable material. Biodegradable material मतलब जिसपे माइक्रो ऑर्गेनिज्म अपना एक्शन दिखा सकते हैं, यानी जिसको डिकम्पोज कर सकते हैं उसको हम बायोडिग्रेडेबल मटेरियल कहेंगे। बायो मीन्स हो गया living organism, okay, and degradable मतलब हो गया डिकम्पोजेबल, जिसको डिकम्पोज किया जा सकता है। तो, uh, these are materials which can be broken down into simpler substances by micro organism. तो यहाँ पे हमने ये जान लिया ना कि बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स वैसे मटेरियल्स को कहते हैं जिसको डिकम्पोज किया जा सकता है किसके हेल्प से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के हेल्प से। या आप यूँ समझिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिस मटेरियल को डिकम्पोज कर देगा यानी कि ब्रोक कर देगा, टुकड़ों सिंपलर फॉर्म में लेके चला जाएगा, उस तरह के मटेरियल को कहा जाएगा बायोडिग्रेडेबल मटेरियल। और उसमें कौन-कौन से आएंगे, तो यहाँ पे हमने दो एग्जाम्पल देख लिया है, पेपर देख लिया है और क्लॉथ देख लिया है। आप कुछ और भी एग्जाम्पल्स बता सकते हैं। ओके, आइए नेक्स्ट हम बात करेंगे यहाँ पे जो डेफिने-, Pla-, plastic is non biodegradable. Plastic कैसा है? नॉन बायोडिग्रेडेबल, यानी ये डिकम्पोज नहीं होता है। किसके हेल्प से? माइक्रो ऑर्गेनिज्म के हेल्प से, यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म इस पे अपना एक्शन नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ से हम लिखेंगे that is it can not be broken down into simpler substances by any micro organism. Plastic and other such materials affect the environment adversely. अब प्लास्टिक और उसके जैसे और जो दूसरे मटेरियल्स हैं जो नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं वो हमारे Environment को ना अफेक्ट करते हैं। ओके, ये हम लोग लर्न करेंगे। Their accumulation in the sewage system leads to blocking, uh, the blocking of drains in the in our cities. अगर इस तरह के मटेरियल्स अगर ड्रेन्स में चल जाते हैं तो उसको ब्लॉक कर देते हैं, है ना, नाली को जाम कर देंगे। ओके, आ, आगे कहा गया है, uh, burning of plastic material adds to the, uh, adds, uh, adds to air pollution. Okay, air pollution भी होता है, एयर पॉल्यूशन का कारण भी बनता है। कौन? प्लास्टिक जैसे मटेरियल्स को हम लोग बर्न करते हैं तो, तो we should therefore, uh, convince our friends and relatives not to use plastic bags. इसलिए हम अपने रिलेटिव्स को ये सजेशन देंगे कि प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल ना करें। यहाँ पे देखिए दिया गया है children saying no to plastic bags. Okay, यहाँ पे बच्चे क्या कह रहे हैं ना कि प्लास्टिक बैग्स का इस्तेमाल नहीं करना है हम लोगों को। तो आगे हमारे पास यहाँ पे है, इस पैराग्राफ को हम लोग पूरा करें। तो यहाँ पे हमारे पास आता है do you know, है ना, इसको हम लोग देख लेते हैं। आइए, कहता है in some cities a twin bin system has been introduced for the welfare of environment. Okay, twin bag system मतलब, ट्विन बिन सिस्टम मतलब यानी कि जो डस्टबिन होगा वो दो तरह का होगा, है ना। एक में हम लोग डालेंगे नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल को और दूसरे में हम लोग डालेंगे बायोडिग्रेडेबल मटेरियल को। ओके, तो आइए यहाँ पे हम पढ़ लेते हैं। Blue dustbins and green dustbins are placed in the locality. In the blue dustbins non biodegradable waste like plastic, aluminium foil, glass, batteries are disposed of. In the green bins biodegradable waste like vegetable waste, paper, cloth, cardboards etcetera are disposed of. Okay, तो दो तरह के ट्विन बिन सिस्टम मतलब क्या हो गया, दो तरह के डस्टबिन होंगे, अगल बगल रखे हुए होंगे, एक होगा ग्रीन कलर का, ओके, और एक होगा ब्लू कलर का। ब्लू कलर में हम लोग क्या डालेंगे, हम लोग डालेंगे नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को, और ग्रीन कलर वाले में हम लोग क्या डालेंगे, तो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट को। इससे क्या होगा, उसको हमको डिस्पोज ऑफ करने में आसानी होगी। आइए यहाँ पे हम देखते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ। कहता है it is important for us to segregate biodegradable and non biodegradable wastage and dispose them in an environment friendly way.
तो दो तरह के जो वेस्ट है हमारा, biodegradable waste and non biodegradable waste, दोनों को ना हम अलग-अलग डिस्पोज ऑफ करेंगे। ओके, ताकि हमारा Environment को कोई ज़्यादा हानि ना हो। आ, आ, कहता है the kitchen waste can be put in a pit dug in the garden which is then covered with soil and dry leaves. Okay, तो जो किचन के वेस्ट होंगे ना उसको हम गार्डन में डंप कर सकते हैं और उसको हम कवर कर देंगे तो फिर वो वहाँ पे, आ, डी-, आ, डिकम्पोज कर जाएगा। Okay, next, uh, this waste in the pit is acted upon by micro organism and gets converted into useful compost. और फिर वो यूजफुल कंपोस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। किसके एक्शन के द्वारा? तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के एक्शन के द्वारा। तो चूँकि किचन का वेस्ट जो अपना होता है वो कैसा होता है? वो अपना होता है बायोडिग्रेडेबल, इसलिए वहाँ पे एक्शन हो जाएगा किसका? माइक्रो ऑर्गेनिज्म का, और वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? तो यूजफुल कंपोस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे पिक्चर में हम लोग देख सकते हैं, दिखाया गया है कि कंपोस्ट कैसे बनाया जा रहा है। ये वर्मी कंपोस्टिंग है जिसको हम अगले पैराग्राफ में अभी देख लेते हैं। Okay, this compost can be used for growing healthy plants in the fields and gardens. और ये जो कंपोस्ट बनेगा इसका हम यूज कर सकते हैं किस पर्पस के लिए? तो प्लांट्स को ग्रो करने के लिए। ओके, नेक्स्ट हमारे पास है in order to hasten the process of compost. Okay, क्या कहा गया है? In order to hasten the process of compost making a variety of earthworms called red worms can be mixed with the kitchen waste. Okay, ये जो, अ, कंपोस्टिंग का प्रोसेस है इसको हेसन करना मतलब तेजी करना, जल्दी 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 से हो जाए, है ना। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे ना, अर्थवॉर्म को ऐड कर देंगे, डाल देंगे किसमें? किचन वेस्ट में, जिसको हम लोग रेड वॉर्म के भी नाम से जानते हैं। जब इसको मिक्स कर देंगे ना तो ये प्रोसेस अपना जल्दी हो जाएगा। They convert it into compost very fast, वो इसको कंपोस्ट में बहुत जल्दी कर देगा। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं रेड वॉर्म को दिखाया गया है, ओके, पिक्चर में। तो, अ, they convert it into compost very fast. The process of forming compost with the help of various worms, usually red worms, white worms and other worms, is known as vermicomposting. बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको जरूर लर्न करेंगे वर्मी कंपोस्टिंग क्या होता है। तो वर्मी कंपोस्टिंग एक प्रोसेस है जिसमें हम लोग वर्म्स का इस्तेमाल करते हैं, अलग-अलग तरह के वर्म्स जैसे red worm, white worms and other worms, earth worms, इसका उपयोग करते हैं ताकि जो अपना वेस्ट है, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, उसको हम कंपोस्ट में कन्वर्ट कर सके जल्दी से। ओके, तो vermicomposting is an excellent nutrient rich organic fertiliser and soil conditioner. तो वर्मी कंपोस्टिंग, अ, ये जो हमारा कंपोस्ट बनेगा वर्मी कंपोस्ट, ये वर्मी कंपोस्ट क्या होगा, एक्सलेंट, बहुत ही अच्छा है ना, ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है, यानी इसका हम लोग यूज करेंगे प्लांट्स के लिए तो हमारा फसल बहुत तेज़ी से ग्रो कर जाएगा। अब यहाँ पे हमारे पास एक्टिविटी है, इसके बाद हमारे पास आ जाएगा एबायोटिक कंपोनेंट, एबायोटिक एनवायरनमेंट, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आइए पहले हम यहाँ पे एक्टिविटी को देख लेते हैं। तो एक्टिविटी थ्री में कहा क्या गया है, लिस्ट द थिंग्स और items you throw away as waste in the dustbin. आपको वैसे आइटम्स के नेम बताने हैं जिसको आप वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में डस्टबिन में डाल देते हैं। ओके, अभी क्या कहता है, don't you think some of them can be recycled, reused और कंपोस्टेड। उसमें से कुछ ऐसे होंगे जिसका रिसाइकल किया जा सकता है, जिसको रीयूज किया जा सकता है और कंपोस्टेड किया जा सकता है। तो कहता है try to categorize the items in your list into three columns under the appropriate heading. You may find it interesting to note that the names of some of the items can be put in more than one column. Okay, तो आपके पास कौन-कौन से वेस्ट हैं उसको आप यहाँ पे लिस्ट में बना लीजिए और आप उसको देख सकते हैं कि एक आइटम को आप एक से जग-, दूस-, दूसरे जगह भी उसका नाम आ सकता है। ओके, जैसे हम बात कर लें किचन वेस्ट की, तो किचन वेस्ट हमारा क्या हो जाएगा ना, कंपोस्टेड, उसको हम कंपोस्ट बना सकते हैं। मान लीजिए कुछ कंटेनर है, जैसे प्लास्टिक कोल्ड ड्रिंक्स आप पीते हैं, है ना, उसका जो कंटेनर है बोतल, आप उसको फेंक देते हैं, लेकिन नहीं, उसका आप रीयूज कर सकते हैं, उसको आप रख सकते हैं, उसको बाद में फिर इस्तेमाल किया जा सकता है। ओके, इसी तरह से हमारे पास रिसाइकल्ड है, जैसे प्लास्टिक के कुछ और भी आइटम्स हैं जिसको हम फिर से रिसाइकलिंग में ले जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप आइटम्स के नेम लिखेंगे। ओके, तो ये आपके लिए होमवर्क रह गया, आप इसको करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो लेसन में बस इतना ही। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.